Nilanjan News में आपका स्वागत है। दिल्ली सरकार ने दिल्ली NCR में बढ़ते प्रदूषण के चलते बुधवार को पांचवीं तक के स्कूल बंद करने का ऐलान कर दिया है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने मंगलवार को दिन में उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया से प्रदूषण के उच्च स्तर के कारण कुछ दिनों के लिए स्कूल बंद करने के लिए कहा है। अब इस बात का ऐलान कर दिया गया है कि बुधवार को पांचवीं तक के सभी स्कूल बंद रहेंगे। मनीष सिसोदिया का कहना है कि अगर जरूरत पड़ी तो स्कूलों की ये छुट्टियां आगे भी बढ़ाई जा सकती हैं। बता दें कि जहरीले स्मॉग के चलते यहां के निवासियों की आंखों में जलन और सिरदर्द की शिकायत देखने को मिल रही है। धुंध की वजह से उड़ानें भी प्रभावित हुई हैं। भारतीय चिकित्सा संघ ने राजधानी दिल्ली में प्रदूषण के बढ़ते स्तर को लेकर चिंता व्यक्त करते हुए इसके गंभीर खतरों के प्रति आगाह किया है। मौजूदा समय में दिल्ली में प्रदूषण का स्तर सामान्य से तीन गुना ज्यादा है। इसके कारण सुबह के समय स्कूलों में आउटडोर एक्टिविटी करने से बच्चों के फेफड़ों पर गंभीर प्रभाव पड़ सकता है। बच्चे जब शारीरिक परिश्रम करते हैं तो उन्हें ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत होती है। ऐसे में सांस के साथ प्रदूषण की बड़ी मात्रा बच्चों के शरीर में जाती है। ये बच्चों के फेफड़ों के ग्रोथ का समय होता है। ऐसे में यदि प्रदूषण की बड़ी मात्रा शरीर में जाती है तो फेफड़ों के विकास पर असर पड़ता है और भविष्य में उन्हें नुकसान उठाना पड़ सकता है। उन्होंने कहा कि हृदय और अस्थमा के मरीजों के अलावा बुजुर्ग और बच्चों को कम से कम घर से बाहर निकलना चाहिए।